कमोडिटी मार्केट से जुड़ी हर खबर सिर्फ NewsMarkets24 पर। खबर काम की।
नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel news market 24। Soyabean के बाजार के बारे में आज हम बात करेंगे। सोयाबीन के मार्केट में सीबीओटी सोयाबीन को लेकर रिपोर्ट आ रही है। सरकार की मंदी की रिपोर्ट के बाद सीबीओटी सोयाबीन में कीमतों में तेजी के साथ कारोबार देखा गया। व्यापारियों के अनुसार शिकागो बोर्ड ऑफ ट्रेड का सोयाबीन वायदा गुरुवार को ऊंचे स्तर पर बंद हुआ, क्योंकि बाजार को ब्राजीलियाई फसल के आकार पर स्पष्टता और अधिक परिभाषा हासिल करने के लिए संघर्ष करना पड़ा। यूएसडीए की रिपोर्ट का जो असर है उसकी वजह से खास तेज बाजार कुछ नजर नहीं आ रहा है। हालांकि विदेशी मार्केट में आज तेजी के साथ कारोबार देखा गया। अमेरिकी सोयाबीन के अंतिम स्टॉक और पुरानी फसल, ब्राजील के सोया फसल पर यूएसडीए की मंदी की संख्या सबसे अधिक। सीबीओटी मार्च सोयाबीन को बुधवार के निचले स्तर से नीचे धकेलने के लिए पर्याप्त नहीं थी और व्यापारियों के अनुसार सत्र के अंत में यूएसडीए के आंकड़ों पर संदेह करने वाले कुछ बाजार सहभागियों को ये लगा कि कीमतें इतनी कम हो गई हैं कि उन्होंने कुछ शॉर्ट कवरिंग के लिए खरीदारी और खासकर मार्च और मई अनुबंधों में करी है। यूएसडीए ने एक फरवरी को समाप्त सप्ताह में यूएस 2023 से 2024 सोयाबीन की निर्यातक सोयाबीन के निर्यात बिक्री तीन लाख चालीस हजार मीट्रिक टन होने की सूचना दी, जो कि चार लाख से दस लाख टन के व्यापार की अपेक्षाओं से देखा जाए तो कम नजर आ रही है। यूएसडीए की रिपोर्ट का कुछ खास ज्यादा तेजी के साथ असर देखा नहीं गया। सोया तेल में तो बाजारों में हल्की बढ़त जरूर दर्ज करी गई है, लेकिन सोयाबीन के बाजार में बहुत ज्यादा तेजी नहीं है। रेट के बारे में बात करते हैं। महाराष्ट्र में सोयाबीन में लातूर में अरिहंत प्लांट का रेट सैंतालीस सौ बीस है, ऑक्टागन प्लांट कीमतें सैंतालीस सौ पच्चीस है, धनराज प्लांट का रेट अड़तालीस सौ पचहत्तर है, विजय प्लांट कीमतें सैंतालीस सौ चल रही हैं। दुनिया में डिसाम प्लांट कीमतें सैंतालीस सौ पैंतीस रुपये देखी जा रही है। नाडेन में श्रीनिवास एग्रो प्लांट का रेट छियालीस सौ पचास रुपये यहाँ से आप बाजारों में देखकर चल सकते हैं। इसके अलावा महाराष्ट्र में सोया ऑयल में दुनिया में डिसाम प्लांट कीमतें नौ सौ हैं, लातूर में धनराज प्लांट का रेट नौ सौ है, अमरावती में एग्रो प्लांट कीमतें नौ सौ पच्चीस है, नांदेड़ में श्रीनिवास प्लांट का रेट आप बाजारों में यहाँ से नौ सौ रुपये देकर चल सकते हैं। मध्य प्रदेश में प्रकाश प्लांट कीमतें छियालीस सौ सत्तर, सावरिया प्लांट का रेट छियालीस सौ आप मार्केट में यहाँ से देख सकते हैं। प्रेस्टीज प्लांट कीमतें छियालीस सौ पचहत्तर है, धनका प्लांट का रेट छियालीस सैंतालीस सौ चालीस रुपये देखा जा रहा है। और मध्य प्रदेश में सोया और रिफाइंड में प्लांट में प्रकाश प्लांट कीमतें नौ सौ पंद्रह है, धनका प्लांट का रेट नौ सौ दस है, महेश प्लांट कीमतें नौ सौ दस और अभी प्लांट का रेट नौ सौ पंद्रह रुपये बाजारों में देखा गया है। ओवरऑल मार्केट में विदेशी बाजारों को देखते हैं तो घरेलू मार्केट में कुछ सुधार तो जरूर नजर आया है, लेकिन सोयाबीन के बाजार में बहुत ज़्यादा तेजी आने का असर नहीं है। यूएसडीए की रिपोर्ट में बहुत ज़्यादा पॉजिटिव इफेक्ट घरेलू बाजारों पर नहीं पड़ा है। ज़रूरत के हिसाब से आप सोयाबीन के बाजार में खरीदारी गिरावट पर कर सकते हैं। तो आज खबरों में सिर्फ इतना ही। वीडियो अगर आपके लिए यूजफुल होता है तो आप वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिए और अपना फीडबैक कमेंट सेक्शन में हमें जरूर दीजिए। मिलते हैं आपसे अगली खबरों के साथ, तब तक के लिए stay healthy, stay safe. Thanks for watching. Bureau report, news market 24।